Welcome dear friends, उम्मीद करता हूं आप सभी खैरियत से होंगे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम पढ़ेंगे Nuclear Journey of India। ये वीडियो जो है आपके कॉम्पिटिटिव एग्जाम के साथ साथ आपके general knowledge point of view से भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट साबित हो सकता है। यहाँ पर हम कुछ पॉइंट्स भी पढ़ेंगे और न्यूक्लियर जर्नी 1940 से जो स्टार्ट हुई थी उससे वहाँ से स्टार्ट करके आपको पूरी इंफॉर्मेशन देंगे ताकि आपको एग्जाम में कोई भी एमसीक्यू मिस ना हो जाए। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले थोड़े से हिस्टोरिकल बैकग्राउंड जानेंगे कि क्या क्या चीज़ें हुए हैं। सबसे पहले आपको जो याद रखना है दोस्तों वो है न्यूक्लियर प्रोग्राम ऑफ इंडिया की बात करें, वो शुरू हुआ था, इनिशिएट हुआ था 1940 से under the guidance of Homi J Bhabha. बहुत ही इंपॉर्टेंट नाम है ये जो होमी जे भाभा है, इसको father of India's nuclear programme भी कहते हैं। इंडिया का न्यूक्लियर प्रोग्राम जो है इसका फादर भी है ये। ओके, अब यहाँ पर इंपॉर्टेंट चीज़ है जो आपको याद रखना है, डॉक्टर होमी जे भाभा ने एस्टेब्लिश किया था 1945 में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट इंस्टीट्यूट, वो है Tata institute of fundamental research. और ये जो रिसर्च सेंटर है काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल है इसका इंडिया का न्यूक्लियर प्रोग्राम को आगे बढ़ाने में। ये चीज़ें भी याद रख लेना। उसके बाद जो चीज़ें याद रखनी है वो है doctor Homi J Bhabha established atomic energy establishment. ये चीज़ें याद रख लेना, इसको ए ई ई टी कहते हैं, एटॉमिक एनर्जी एस्टैब्लिशमेंट ट्रॉम्बे में है ये, यानी कि बॉम्बे महाराष्ट्र में है। ये चीज़ें याद रख लेना। और यही ये जो एटॉमिक ये ए ई ए ई ई टी ये आगे बढ़ के फिर बन गया था after the death of doctor Bhabha. इसके मरने के बाद इसका नाम जो है चेंज किया गया था, Bhabha atomic research centre B A R C रखा गया। ये चीज़ इंपॉर्टेंट है कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए, ये चीज़ याद रख लेना आप। ओके, उसके बाद जो इंपॉर्टेंट चीज़ आपको याद रखना है वो है एटॉमिक कमीशन कब एस्टेब्लिशमेंट हुआ था, वो भी इसी डॉक्टर होमी जे भाभा के अंडर ही हुआ था 1948 में। ये चीज़ें भी याद रख लेना। उसके बाद दोस्तों इंडिया का पहला three stage nuclear programme, three stage nuclear programme launch हुआ था अंडर द गाइडेंस ऑफ, ये भी याद रख लेना, होमी जे बा-, भाभा। यहाँ पर मैंने लिख दिया है Homi J Bhabha the father of India's nuclear programme, इसी ने डिवाइस किया था three stage nuclear power programme. अब इसको, अ, पढ़ने से पहले मैं आपको दो चीज़ें बताऊंगा। अगर बात करें इंडिया की तो यहाँ पर थ्यो-, यूरेनियम थोड़ा कम निकलता है, सिर्फ 2% ही यूरेनियम निकलता है इंडिया में। और अगर थोरियम की बात करें तो यहाँ पर अप्रॉक्सीमेटली 25% अगर कंपेयर करें तो 25% यूरेनियम यहाँ पर, यूरेन थोरियम यहाँ पर निकलता है। यहाँ पर मैंने लिख दिया है 2% और यहाँ 25%। अब ये जो न्यूक्लियर प्रोग्राम था थ्री स्टेज, इसका मेन मकसद था थोरियम को ही यूटिलाइज करेंगे, थोरियम क्योंकि यहाँ पर इंडिया में थोरियम निकलता है ज़्यादा तो इसी को है काम पे लगा देते हैं।
यहाँ पर इंपॉर्टेंट है दोस्तों three stage nuclear power programme में सबसे पहला जो स्टेज है वो है use of natural uranium to fuel a pressurised heavy water reactor. अब इसका मेन मकसद था जो जितना भी यूरेनियम है इसको ही, इसको भी काम पे लगा देते हैं, ये फर्स्ट स्टेज में आएगा। उसके बाद सेकंड स्टेज, हालांकि ये आपको एमसीक्यू में नहीं आएगा एग्जाम में, लेकिन फिर भी चीज़ें याद रखना। और सेकंड स्टेज में याद रख लेना दोस्तों develop fast breeder breeder reactor, ये भी सेकंड स्टेज में आता है। उसके बाद थर्ड स्टेज में क्या करना था, develop develop breeder sorry breed reactor, these are thorium based reactor. End का जो एंड रिजल्ट है वो इसमें आता है कि थर्ड स्टेज में हमें थोरियम बेस्ड रिएक्टर बनाने हैं, ये चीज़ें इंपॉर्टेंट है। ये है थ्री स्टेज प्रोग्राम, अभी भी इस पे काम चल रहा है। तो ये विजन जो है 1954 से ही हुआ था। उसके बाद दोस्तों आपको जो चीज़ें याद रखने हैं वो है इंडियाज़ फर्स्ट न्यूक्लियर रिएक्टर कौन सा है। इंडिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर की बात करें वो है अप्सरा। दोस्तों अप्सरा 1956 में बनाया गया था, बहुत इंपॉर्टेंट है, was the first nuclear reactor in India and also Asia की भी बात करते हैं। और ये भी डिज़ाइन किया गया था भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर, इसलिए मैंने बोला है भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर आपको याद रखना है। और इसके रिलेटेड मैंने यहाँ पर कुछ चीज़ें भी लाए हैं आपके लिए, लिए। ये जो भाभा रिसर्च एटॉमिक सेंटर है इसमें क्या क्या चीज़ें याद रखना है। ये इंडिया का लार्जेस्ट रिसर्च सेंटर है, ये चीज़ भी आपको याद रखना है। लोकेटेड इन ट्रॉम्बे महाराष्ट्र, ये चीज़ भी आपको याद रखना है। और ये जो भाभा रिसर्च एटॉमिक सेंटर है ये under department of atomic energy energy के अंडर आता है, which is overseen by the prime minister of directly by the prime minister of India. ये भी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। और दोस्तों अप्सरा के मुताबिक जो कि इंडिया का पहला न्यूक्लियर रिएक्टर है, याद रख लेना ये न्यूक्लियर रिएक्टर है। और it was permanently shut down in two thousand nine, दो, दो, दो सौ, सॉरी, दो हज़ार नौ में ये कम्प्लीटली शट डाउन किया गया था। ये चीज़ भी आपको याद होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों इंडिया का पहला फर्स्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट की बात करेंगे, यहाँ पर मैंने लिख दिया है, जो इससे पहले वाली स्लाइड थी वो न्यूक्लियर रिएक्टर था, ये इंडिया का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट था जहाँ पर, जहाँ से हमें इलेक्ट्रिसिटी भी फराहम होती है। इसमें सबसे पहले पहला जो न्यूक्लियर रिएक्टर है इंडिया का वो है तारापुर एटॉमिक पावर स्टेशन, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तारापुर एटॉमिक पावर स्टेशन इंडिया का पहला न्यूक्लियर पावर प्लांट है। ये एस्टेब्लिश हुआ था 1969 में इन महाराष्ट्र। ये भी आ सकता है डायरेक्टली एमसीक्यू और इंपॉर्टेंट भी है। और यहाँ पर आपको याद होना चाहिए nuclear power is the fifth largest source of electricity in India. याद रखना सबसे पहला जो है वो हो after coal, gas, hydro electricity and wind, और उसके बाद आता है न्यूक्लियर पावर, क्योंकि अभी तक हम इंडिया ने इसको पूरी तरीके से यूटिलाइज नहीं किया है न्यूक्लियर, तो इसलिए ये फिफ्थ नंबर पे आता है। सबसे ज़्यादा कंट्रीब्यूशन कोल से होता है, गैस से होता है, हाइड्रो इलेक्ट्रिसिटी से बहुत ज़्यादा आता है, और उसके बाद विंड पावर से भी होता है।
दोस्तों करंटली बात करें तो 22 न्यूक्लियर रिएक्टर्स है हमारे पास, पावर रिएक्टर्स है, उसमें तो साथ ही अभी ऑपरेशनल है, वो भी मैं आपको बताऊंगा कि टोटल जो है सेवन ऑपरेशनल है, बाकी जो है वो अंडर कंस्ट्रक्शन है। तो टोटल जो कैपेसिटी है वो है 7380 मेगावाट्स। ये भी चीज़ें याद रख लेना, इसका आप स्क्रीनशॉट उठा के एक बार पढ़ लेना, बहुत ही ईजी चीज़ें हैं। दोस्तों बात जब आती है न्यूक्लियर पावर प्रोग्राम की, इसमें सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रिसिटी पर्पज़ के लिए नहीं, कुछ और भी डिफेंसिव पर्पज़ के लिए या फिर और भी जो वेपन्स होते हैं उनमें भी काफ़ी ज़्यादा इंडिया आगे बढ़ने की कोशिश कर रहा था। जब 1962 का वार हुआ था चाइना के साथ, उस वक्त इंडिया ने सोचा कि हमारे पास भी कुछ न्यूक्लियर वेपन्स जैसे हथियार होने चाहिए ताकि हम भी डिफेंस अच्छे तरीके से कर सके। तो फिर इंडिया का जो पहला न्यूक्लियर टेस्ट था वो हुआ था कंडक्टर, उसको पोक पोखरण टेस्ट कहते थे, जो कि राजस्थान में हुआ था। कब हुआ था? ये हुआ था नाइनटीन 1974 में at Pokhran test range in Rajasthan. बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है ये पॉइंट। उसके बाद दूसरा भी टेस्ट हुआ था, उसका भी आपको नाम याद होना चाहिए। सबसे पहले मैं इसके इसके बारे में बताऊंगा। ये जो पहला टेस्ट है इसको स्माइलिंग बुद्धा के नाम से कोड नेम था इसका, स्माइलिंग बुद्धा, ये भी आप याद रख लेना, इंपॉर्टेंट है। उसके बाद जो दूसरा टेस्ट हुआ था वो हुआ था 1998 में, पोखरण टेस्ट टू इसको कहते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट है। इसका भी कोड नाम आपको याद होना चाहिए, ऑपरेशन शक्ति, ये भी याद होना चाहिए आपको। और यहाँ पर एक चीज़ आपको पता होगा कि इंडिया के पास अभी तक जो एस्टिमेटेड है वो ninety one hundred and sixty four nuclear weapons है। और दोस्तों ये जो पॉइंट्स है ये हैं सेवन ऑपरेशनल, ये सात ऑपरेशनल न्यूक्लियर पावर प्लांट्स है जिनके नाम आपको याद होने चाहिए। अब यहाँ पर कौन कौन सा है, ककरमपुर एटॉमिक पावर स्टेशन है जो कि गुजरात में है, कब बनाया गया यहाँ पर डेट लिखा है। कल्पक्रम है, उसके बाद निरोरा एटॉमिक सेंटर है, केगा है, राजस्थान एटॉमिक पावर स्टेशन है, तारापुर है, कुंदल कुंदनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट है जो कि तमिलनाडु में है। ये सात ऑपरेशनल है जो कि प्रेजेंटली ऑपरेट करते हैं, जिनसे nuclear power plants electricity generate होती है। ओके, और दोस्तों यहाँ पर मैंने लिखा है ऑपरेशनल है ये। ओके, और दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आपको याद होने चाहिए। इसमें से नंबर वन पॉइंट है, इंडिया का लार्जेस्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट की बात करें वो तमिलनाडु में है, इंपॉर्टेंट है। कहाँ पे है? तमिलनाडु में। अब यहाँ पर एक और एमसीक्यू आ सकता है जो कि है first nuclear power plant in India set up in 1969। Okay, ये भी याद रख लेना। उसके बाद है largest power plant of India, वो कुंदलाम है जो कि अभी हमने बताया ऊपर, जो कि तमिलनाडु में है। Kudankulam nuclear power plant India का लार्जेस्ट न्यूक्लियर पावर प्लांट है।
उसके बाद है first nuclear reactor of India, ये हमने पढ़ा है अभी, अप्सरा है। तो उसके बाद nuclear power corporation of India NPCIL control करता है न्यूक्लियर पावर इन इंडिया। दोस्तों ये थे कुछ इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज़ें। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कर देना, साथ में चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। Thank you for watching dear friends.